नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रीजनिंग के दस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं, जो कि दोस्तों आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये रीजनिंग का पार्ट नंबर उन्नीस है। अगर आपने पिछले पार्टों को नहीं देखा है तो कृपया देख लीजिएगा। उससे पहले दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे देखिए दोस्तों यहाँ पर S S C, M T S, C H S L, C P O, C G L, G D, N T P C, bank, railway, army, C R P F, C TET, police, state exam या अदर किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमने इस वीडियो में जितने भी प्रश्नों को शामिल किया है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आप हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहेंगे। तो चलिए दोस्तों हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न है, यहाँ पर देखिए दोस्तों प्रश्न में क्या दिया गया है, विटामिन ए का संबंध जिस प्रकार गाजर से, उसी प्रकार हमें ये बताना है दोस्तों कि विटामिन सी का संबंध किससे होगा। और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क जाए कौन से शब्द भरे जाएंगे। अब देखिए दोस्तों सॉल्व कैसे करना है। यहाँ पर देखेंगे तो जो विटामिन ए होता है दोस्तों वो भरपूर मात्रा में जो है गाजर में पाया जाता है, यानी कि दोस्तों गाजर में क्या होता है, विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है। उसी प्रकार हमें ये बताना है कि विटामिन सी किस में पाया जाता है, यानी कि दोस्तों सबसे ज़्यादा जो विटामिन सी होती है वो किस में पाया जाता है। यहाँ पर देखेंगे चार ऑप्शन दिए गए, यहाँ पर पहला दिया है मांस दिया है, उसके बाद अंडा दिया है, यहाँ पर मछली दिया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो इसका सही जवाब हो जाएगा संतरा हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों खट्टे पदार्थों में विटामिन सी अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दूसरे प्रश्न को देखिए दोस्तों, दूसरे प्रश्न में क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है दोस्तों बत्तीस का संबंध जिस प्रकार छाछठ से है, उसी प्रकार हमें ये बताना है कि एक सौ चौंतीस का संबंध किससे होगा। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें पता करनी है। अब देखिए सॉल्व कैसे करेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पर जो है आप बत्तीस में क्या करेंगे, यहाँ पर चौंतीस को प्लस कर देते हैं, यानी कि दोस्तों यहाँ पर चौंतीस को जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर जो है यहाँ पर छाछठ हो जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है। उसी प्रकार अगर इसमें भी करेंगे चौंतीस को प्लस करेंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक सौ अड़सठ हो जाएगा। लेकिन दोस्तों देखेंगे एक सौ अड़सठ किसी भी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है या नहीं, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से हमें कहीं भी एक सौ अड़सठ देखने को नहीं मिल रहा है। तो क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व नहीं होगा। अब कोई दूसरा तरीका लगाएंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। अगर दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पर बत्तीस का गुणा दो से कर दीजिए, यानी कि दोस्तों बत्तीस का गुणा क्या कर देंगे, बत्तीस गुणे क्या कर देंगे दो कर दे, बत्तीस दूनी कितना होता है दोस्तों यहाँ पर चौंसठ होता है। और चौंसठ में क्या करेंगे दोस्तों प्लस दो कर दीजिए, तो प्लस दो करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, यहाँ पर छाछठ हो जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर छाछठ लिखा गया है। उसी प्रकार दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर एक सौ चौंतीस का गुणा दो बार करेंगे और प्लस दो कर देंगे, यानी कि दोस्तों एक सौ चौंतीस गुणे क्या करेंगे आप दो कर देंगे, यानी कि यहाँ पर दो करेंगे, दो से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो चौके आठ हो जाएगा। उसके बाद क्या क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर दो तिहाई छः, उसके बाद दो एक के दो, यानी कि दो सौ अड़सठ हो जाएगा। अब क्या करेंगे, दो सौ इसमें दो प्लस करेंगे तो दो सौ सत्तर हो जाएगा दोस्तों, जो कि दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों तीसरे प्रश्न को देखिए, तीसरे प्रश्न को किस तरीके से आप सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, तब जाकर के आप क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो देखेंगे इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों दिया गया है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ए सी एफ का संबंध जिस प्रकार यहाँ पर जी I L से है, उसी प्रकार हमें ये बताना है कि एम ओ आर का संबंध किससे होगा। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क जो है कौन से अक्षर भरे जाएंगे। अब देखेंगे सॉल्व कैसे करेंगे। अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर ए से क्या लिख दिया है, जी लिख दिया है, यानी कि दोस्तों ए जो है दोस्तों ए बी सी डी के क्रमानुसार में एक नंबर पे आता है और जी जो है दोस्तों ये सात नंबर पे आता है, यानी कि दोस्तों क्या कर दिया, प्लस छः कर दिया है, यानी कि दोस्तों छः अक्षर का गैप कर दिया है। अब देखेंगे तो यहाँ पर जो है दोस्तों सी जो है दोस्तों तीन नंबर पे आता है और यहाँ पर आई लिख दिया है, सी से आई हो गया, यानी कि दोस्तों यहाँ पर भी क्या किया है, छः प्लस कर दिया है। अब देखेंगे यहाँ पर एफ जो है दोस्तों ये छठवें नंबर पे आता है और एल जो है दोस्तों ये बारह नंबर पे आता है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर भी क्या कर दिया है, प्लस छः कर दिया है। उसी प्रकार दोस्तों जो यहाँ पर प्लस छः का सेंस चल रहा है उसी प्रकार हम इसमें भी करेंगे। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, एम जो है दोस्तों ये कितने नंबर पे आता है, ए बी सी डी के क्रमानुसार में तेरह नंबर पे आता है। तेरह में जब हम प्लस छः करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, उन्नीस हो जाएगा। और उन्नीसवें स्थान पर कौन सा अक्षर आता है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर यस आता है उन्नीसवें स्थान पर। अब देखेंगे ओ जो ओ दिया है दोस्तों, ओ पंद्रह नंबर पे आता है, ए बी सी डी के क्रमानुसार में ओ पंद्रह नंबर पे आता है। जब हम इसमें प्लस छः करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, इक्कीस हो जाएगा। और इक्कीसवें स्थान पर कौन सा अक्षर आता है, यू आता है, तो यहाँ पर हम यू लिख लेते हैं। उसके बाद दोस्तों क्या आता है, यहाँ पर देखेंगे आर दिया है तो आर अट्ठारह नंबर पे आता है। अट्ठारह में जब हम क्या करेंगे, प्लस छः करेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह में जब आप दोस्तों प्लस छः करेंगे तो यहाँ पर चौबीस हो जाएगा। और चौबीसवें नंबर पे कौन सा अक्षर आता है, यक्स आता है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो है यस you x भरा जाएगा। यानी कि दोस्तों जब इसमें प्लस छः करेंगे और इसमें भी प्लस छः करेंगे, इसमें भी प्लस छः करेंगे तो यहाँ पर हमें क्या मिला, यस you x. देखेंगे किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों चौथे प्रश्न को देखिए, चौथे प्रश्न को किस तरीके से आप सॉल्व करेंगे। देखेंगे दोस्तों प्रश्न में दिया गया है कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न, यहाँ पर देखेंगे उत्तर आकृति दी हुई प्रश्न आकृति को पूरा करेगी। यहाँ दोस्तों यहाँ पर प्रश्न आकृति दी गई है और यहाँ पर उत्तर आकृति दी गई है और ये देखेंगे तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया गया है और इसी क्वेश्चन मार्क जो है इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा फिगर भरा जाएगा। अब देखेंगे सॉल्व कैसे करेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है दोस्तों एक सर्कल चल रहा है, यानी कि दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर एक क्या है गोला चल रहा है। इस गोले को क्या करेंगे हम पहले यहाँ पर पूरा कर लेंगे। यहाँ पर इस तरीके से हम क्या कर लेंगे, इस गोले को यहाँ पर पूरा कर देते हैं। अब देखेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से हो जाएगा। अब देखेंगे तो यहाँ पर क्या चल रहा है, यहाँ पर एक लाइन इस तरीके से खींच दिया है, फिर इधर से इस कोने से खींचा है, फिर उसके बाद इस इधर से खींच दिया है। तो हम क्या करेंगे, अब देखेंगे तो यहाँ पर इस टाइप से हम क्या करेंगे, एक लाइन खींच देंगे तो यहाँ पर इस फिगर को पूरा हो जाएगा। तो देखेंगे इस टाइप का फिगर किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो इस इधर कर दिया, यानी कि दोस्तों इस टाइप से इधर कर दिया है, तो यह नहीं होगा। अब देखेंगे तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी में ऐसा देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
पांचवें प्रश्न को देखिए दोस्तों, पांचवें प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे देखेंगे दोस्तों। पांचवें प्रश्न में क्या दिया गया है, यहाँ पर आंख का संबंध जिस प्रकार मोतियाबिंद से दिया है उसी प्रकार हमें ये बताना है कि यहाँ पर त्वचा का संबंध किससे होगा। अब देखिए दोस्तों शब्दों पर विचार कैसे करेंगे, कैसे आप सोच सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे अगर आप, तो जो आँख का रोग होता है दोस्तों क्या होता है, मोतियाबिंद होता है। उसी प्रकार हमें ये बताना है कि यहाँ पर इन इन चारों ऑप्शन में से त्वचा का रोग कौन सा है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, आँख का संबंध जो है मोतियाबिंद से है, यानी कि आँख का जो रोग होता है वो मोतियाबिंद होता है। त्वचा का रोग क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन आपका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, छाजन, यानी कि दोस्तों जिसे हम क्या बोलते हैं, एक्जिमा बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है दोस्तों क्वेश्चन मार्क जो है क्या भरा जाएगा, यानी छाजन या एक्जिमा भरा जाएगा। तो आपका सही जो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों छठवें प्रश्न को देखिए, छठवें प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों। यहाँ पर कथन और निष्कर्ष से संबंधित प्रश्न दिया गया है, कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों। पहले आपको क्या करना है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, तभी जाकर के क्या कर पाएंगे दोस्तों, आप सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों क्या दिया गया है, दावा ए और कारण, यहाँ पर कारण आर के रूप में दो कथन दिए गए हैं, यानी कि दोस्तों यहाँ पर हमें दो कथन दिए गए हैं और इसी कथन को पढ़ करके हमें ये बताना है कि कौन सा कथन सही है। अब देखेंगे तो यहाँ पर दिया गया है कथन ए में, यहाँ पर लोहे की रेलों के बीच थोड़ा फासला रखा जाता है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों ये बात क्या है, सही है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जब जब ट्रेन की जो पटरी होती है जब बिछाई जाती है, यानी कि दोस्तों जब उसे फैलाई जाती है, यानी कि दोस्तों तो क्या होता है, जब उसे जोड़ा जाता है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जब जोड़ा जाता है तो यहाँ पर एक प्लेट लगाई जाती है और इसके बीच में क्या होता है, थोड़ा गैप दिया जाता है। क्यों दिया जाता है दोस्तों, यहाँ पर अब दिया गया है लोहा गर्मियों में फैलता है, यानी कि दोस्तों जब गर्मियों में क्या होता है, फैलता है, और ठंडी के मौसम में क्या होता है, सिकुड़ता है। तो यहाँ पर इसीलिए क्या रखा जाता है, फासला रखा जाता है। तो यानी कि दोस्तों ये क्या है, दोनों कथन सही है, यानी कि दोस्तों लोहा लोहे की रेलों के बीच थोड़ा फासला रखा जाता है, ये कथन सही है, और लोहा गर्मियों में फैलता है, यानी कि दोस्तों ये कथन भी सही है। तो यहाँ पर जो दोनों सही हैं, तो यहाँ पर जो आपका सही जवाब हो जाएगा, यहाँ पर दिया गया पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, यानी कि ए और आर दोनों सही है, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों सातवें प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों सातवें प्रश्न को कैसे सॉल्व किया जाएगा। देखेंगे दोस्तों ये क्वेश्चन जो है नंबर सीरीज से संबंधित प्रश्न दिया गया है। अब सॉल्व कैसे करना है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखेंगे सीरीज किस तरीके से आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों यहाँ पर छः से क्या हो गया है दोस्तों, सात हो गया है, यानी कि दोस्तों क्या किया है, प्लस वन किया है। उसके बाद दोस्तों देखेंगे सात से ग्यारह हो गया है, यानी कि प्लस क्या कर दिया है दोस्तों, चार कर दिया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ग्यारह से क्या हो गया, यहाँ पर बीस हो गया, यानी कि दोस्तों कितना किया, प्लस नौ किया कर दिया है। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों क्या चल रहा है सीरीज, यानी कि प्लस वन प्लस चार प्लस नौ, यानी कि दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक का अगर स्क्वायर करेंगे तो एक का स्क्वायर एक ही होता है, जो कि दोस्तों यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों अब देखेंगे चार जो है दोस्तों ये क्या है, दो का स्क्वायर है, यानी कि दो का स्क्वायर आप करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये चार हो जाएगा। अब तीन का स्क्वायर करेंगे दोस्तों, तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है, तो यहाँ पर नौ दिया गया है।
यानी कि दोस्तों आप क्या देखेंगे सीरीज क्या चल रहा है, एक का स्क्वायर यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर यानी कि एक प्लस हमने किया था, उसी प्रकार दो का स्क्वायर, फिर तीन का स्क्वायर। अब हम क्या करेंगे चार का स्क्वायर करेंगे, चार का स्क्वायर करेंगे दोस्तों सोलह हो जाएगा। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर सोलह हम लिख लेते हैं और यहाँ पर सोलह में सोलह को क्या करेंगे यहाँ पर बीस में प्लस कर देंगे। तो जब बीस में हम सोलह को प्लस कर देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, यहाँ पर छत्तीस हो जाएगा, जो कि दोस्तों आपका छत्तीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों आठवें प्रश्न को देखिए, यहाँ पर आठवें प्रश्न में दिया गया है निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। यहाँ पर दोस्तों हमें यह बताना है कि यहाँ पर लंबा का संबंध जिस प्रकार चौड़ा से उसी प्रकार हमें यह बताना है कि ऊंचा का संबंध किससे होगा। अगर दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है लंबा का जो विपरीत अर्थ होता है, यानी कि जो लंबा का जो विपरीत यानी कि विलोम शब्द होता है वो क्या होता है, चौड़ा होता है। उसी प्रकार देखेंगे तो ऊंचा का जो विलोम शब्द होता है वो क्या होता है, नीचा होता है। यानी कि दोस्तों यह विपरीत शब्द है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर क्या भरा जाएगा, नीचा शब्द भरा जाएगा। तो नीचा देखेंगे किस ऑप्शन में है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नौवें प्रश्न को देखिए दोस्तों, नौवें प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे देखेंगे। यहाँ पर दिया गया है यदि किसी सांकेतिक भाषा में डी बराबर चार है और यहाँ पर एफ ए आर ई यानी कि फेयर बराबर तीस है तो ज्ञात करें कि यहाँ पर हेयर का कोड क्या होगा। अब देखेंगे सॉल्व कैसे करना है। यहाँ पर देखेंगे तो डी बराबर क्या दिया है, चार दिया गया है, यानी कि दोस्तों ए बी सी डी के क्रमानुसार में डी कितने नंबर पे आता है, चार नंबर पे आता है। तो उसी प्रकार हमें यह बताना है कि यहाँ पर फेयर कैसे लिखा है। तो यहाँ पर देखेंगे तो एफ जो है दोस्तों ये छठवें नंबर पे आता है ए बी सी डी के क्रमानुसार पे, ए जो है दोस्तों एक नंबर पे आता है और यहाँ पर आर जो है दोस्तों ये अट्ठारह नंबर पे आता है और यहाँ पर ई जो है दोस्तों ये पाँच नंबर पे आता है। यानी कि दोस्तों इनको आपस में हम प्लस कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा दोस्तों जोड़ने पर छः एक सात हो जाएगा और सात को अट्ठारह में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों पच्चीस हो जाएगा और पच्चीस में पाँच जोड़ेंगे तो यहाँ पर तीस हो जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर तीस लिखा गया है। उसी प्रकार हमें क्या करना है, इनका नंबरिंग करना है इन अक्षरों का और आपस में प्लस कर देना है। अब देखेंगे तो यहाँ पर ए आई, यहाँ पर देखेंगे तो एच जो है दोस्तों ये आठ नंबर पे आता है, आठ लिख लेते हैं। ए जो है दोस्तों ये क्या एक नंबर पे आता है तो एक लिख लेते हैं। अब देखेंगे तो यहाँ पर आई जो है दोस्तों कितने नंबर पे आता है, यहाँ पर नौ नंबर पे आता है, नौ लिख लेते हैं। अब देखेंगे आर जो है दोस्तों अट्ठारह नंबर पे आता है तो अट्ठारह लिख देते हैं। अब क्या करेंगे हम प्लस कर लेंगे आपस में इनको। अब देखेंगे जोड़ने पे हमें कितना मिल रहा है, आठ एक कितना कितना हो जाएगा दोस्तों नौ हो जाएगा और नौ नौ कितना हो जाएगा अट्ठारह और अट्ठारह अट्ठारह छत्तीस हो जाएगा। यानी कि दोस्तों क्या हो जाएगा और छत्तीस यहाँ पर भरा जाएगा, यानी कि दोस्तों यहाँ पर छत्तीस आपका जो सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों आज का हमारा अंतिम प्रश्न है। अंतिम प्रश्न को सॉल्व करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखेंगे दोस्तों ये नंबर एनालॉजी से संबंधित प्रश्न दिया गया है और यह S S C C H S L दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया प्रश्न है। अब देखिए सॉल्व कैसे करना है। अगर देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आठ का संबंध जिस प्रकार छत्तीस से उसी प्रकार हमें ये बताना है कि बारह का संबंध किससे होगा।
अब देखेंगे अगर आप क्या करेंगे, आठ का गुणा क्या करेंगे चार से करेंगे दोस्तों, आठ गुणे चार करेंगे तो आठ चौके क्या हो जाएगा दोस्तों बत्तीस हो जाएगा, और बत्तीस में प्लस क्या कर देंगे हम चार कर देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों छत्तीस हो जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है। उसी प्रकार दोस्तों क्या करेंगे, बारह का गुणा चार से करेंगे तो बारह चौके क्या हो जाएगा दोस्तों अड़तालीस हो जाएगा, और अड़तालीस में प्लस चार करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों बावन हो जाएगा। तो देखेंगे बावन किसी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है या नहीं, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से कहीं भी हमें बावन देखने को नहीं मिल रहा है, तो यानी कि क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व नहीं होगा। अब कोई दूसरा तरीका लगाएंगे। देखेंगे दोस्तों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखेंगे तो आठ दिया है, आठ से आठ के बाद कौन सा अंक आता है नौ आता है, यानी कि दोस्तों आठ का गुणा जब आप नौ से कर देंगे तो नौ नौ आठ क्या होता है दोस्तों बहत्तर, यानी आठ नौ बहत्तर होता है, तो बहत्तर का आधा कर देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, बहत्तर का आधा करेंगे तो यहाँ पर छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस दूनी बहत्तर होता है, तो यहाँ पर छत्तीस दिया गया है। उसी प्रकार क्या करेंगे, यहाँ पर बारह के बाद कौन सा अंक आता है, यानी कौन सा यहाँ पर देखेंगे तो बारह के बाद क्या आता है दोस्तों यहाँ पर तेरह आता है, तो बारह को गुणा तेरह कर दे देंगे, बारह गुणे तेरह करेंगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर जो है दोस्तों एक सौ छप्पन हो जाएगा, और एक सौ छप्पन का आधा करेंगे यानी कि दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, दो सते क्या हो जाएगा दोस्तों चौदह हो जाएगा, और दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, यानी दोस्तों अठहत्तर जो है दोस्तों आपका सही जवाब हो जाएगा। देखेंगे दोस्तों अठहत्तर किस ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।